Hello friends, welcome back to my channel Tanu ki Rasoi creative ideas के साथ। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ये झटपट बनने वाला नाश्ता जो कुछ ही मिनट्स में बनकर फट फटाफट से तैयार हो जाता है। तो चलिए चलते हैं हमारी रेसिपी की तरफ। इसके लिए आपको यहाँ पर वन Mango लेना है। इसको मैं पील करूँगी तो ये मुझे सिर्फ आधा Mango ही यहाँ पर ज़रूरत होगी, तो मैं यहाँ पे हाफ Mango ये पील कर लेती हूँ। अब इस Mango को छोटे-छोटे से पीसेस में आपको कट करना है। इसी तरीके से आपको छोटे-छोटे से पीसेस में Mango को कट कर लेंगे हम। Mango सबको बहुत पसंद आता है, तो इसलिए ये नाश्ता भी सबको बहुत पसंद आएगा, क्योंकि सबका फेवरेट फ्रूट जो है और बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है, बहुत सारे विटामिन्स भी इसमें होते हैं। तो हम इस तरह से अपने Mango को छोटे-छोटे से पीसेस में कट कर लेंगे। ये देखिए, यहाँ पे Mango मैंने स्वीट Mango लिया है, Mango खट्टा नहीं होना चाहिए। इसके लिए अब एक बाउल लेंगे और हम ये Mango इस बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसमें से भी मैंने थोड़ा सा Mango यहाँ पर छोड़ दिया है। तो ये Mango लेने के बाद हम इसमें डालेंगे yogurt. आप अपने फ्लेवर की कोई भी yogurt इसमें ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर ये थोड़ी सी स्ट्रॉबेरी फ्लेवर की यहाँ पर yogurt डाली है। तो यहाँ पर मैंने थ्री टेबलस्पून स्ट्रॉबेरी फ्लेवर और वन टेबल स्पून यहाँ पे प्लेन yogurt ऐड की है।
बस अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें प्लेन yogurt भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि हमने यहाँ पे मैंगोज इस्तेमाल किए हैं तो उसमें ऑलरेडी फ्लेवर होता है। अब हम इसमें यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे ये Granola. ये आपको कोई भी शॉप पर मिल जाएंगे, ये पैकेट्स में आते हैं और ये बहुत ज़्यादा हेल्दी और क्रंचीज होते हैं, खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं और क्रैनबेरीज भी इसमें होती हैं। ये ओट्स के बने हुए होते हैं, इसलिए ये बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं। तो मॉर्निंग Breakfast के लिए ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है आपकी डाइट के लिए। बस अब इसको स्पून की हेल्प से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम वन टेबल स्पून honey ऐड करेंगे। honey ऑप्शनल है, बट इसमें honey ऐड करने से इसका फ्लेवर और इन्हेंस हो जाता है। ये देखिए, बस इसको और कुछ नहीं करना है और ये आपका Breakfast रेडी है। आप चाहे तो इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं, अपने कोई भी मनपसंद ड्राई फ्रूट्स, और ये बनकर तैयार है। अब ये खाने में बहुत ज़्यादा डिलीशियस लगता है। आप अगर एक बार इसको बनाएंगे तो बार-बार बार-बार इसको बनाकर अपने घर पर खाएंगे। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। आपको ये आज की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.